हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Linear Programming Chapter 12 का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। Solve the following linear programming problem graphically. हमें एक यहाँ पे एलपी की प्रॉब्लम दे रखी है, उसको ग्राफिकली सोल्व आउट करना है। तो सबसे पहले देखो हमें क्या दे रखा है, minimise z is equal to minus three x plus four y. इस कंडीशन को आपको मिनिमाइज करना है, मतलब एक तरीके से हम माइंड में सोच सकते हैं मिनिमाइज करना है तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होगा भाई। कोई भी हम बिजनेस करते हैं तो किसी चीज को बनाने में जो खर्च आता है उसको हम मिनिमाइज चाहते हैं और प्रॉफिट मैक्सिमाइज चाहते हैं, तो मिनिमाइज करना है इस कंडीशन को। साथ में हमें सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट दे रखे हैं, मतलब किन कंस्ट्रेंट का किन लिमिटेशंस को आपको फॉलो करते हुए मिनिमाइज करना है वो देख लो। एक्स प्लस टू वाई हमारा less than equal to eight होना चाहिए, three x plus two y less than equal to twelve होना चाहिए और x greater than equal to zero, y greater than equal to zero, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपको ग्राफ ड्रॉ करना है। अब यहां से देखो सबसे पहले मिनिमाइज किसको करना है आपको, z is equal to minus का three x plus four y को, और सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट क्या दे रखी है, कंडीशन, कंडीशन भी लिख सकते हैं इसको, कंस्ट्रेंट भी लिख सकते हैं। तो क्या है, x plus two y less than equal to eight है तो मतलब इक्वल टू एट लेके चलेंगे, मतलब मैक्सिमम वैल्यू यही हो सकती है, इससे नीचे नीचे सारी वैल्यू लाई करेंगी। दूसरा क्या है, three x plus two y equal to twelve, ये आ गई भाई, ठीक है। अब हमें इनका क्या करना है, ग्राफ प्लॉट करना है भाई। ग्राफ प्लॉट करने के लिए बिल्कुल सिंपल सी बात है, एक हम यहां पे टेबल बनाएंगे इसके लिए एक्स और वाई की वैल्यू, और यहां पे भी टेबल बनाएंगे हम किसके लिए, इस वाली लाइन के लिए एक्स और वाई की वैल्यू, ठीक है। अब देखो यहां पे दोनों को फुलफिल करने वाला पॉइंट है एक एक्स जीरो कोमा जीरो, इसमें जीरो रखो, इसमें जीरो रखो, हो गया कंडीशन फुलफिल। दूसरी हमें क्या करनी है, यहां पे x की वैल्यू जीरो रखो बच्चों, तो यहां पे x zero रखेंगे, zero plus two y equal to eight और y is equal to क्या आ जाएगा फोर, ये आ गया मेरा। फिर हम क्या करते हैं यहां पे y को अगर मैं क्या रखूं या फिर x को, x को मान लो मैं रख लेता हूं यहां पे टू रख लूं या कुछ और रख लूं, x को मान लो मैंने टू रख दिया, टू को इस तरफ ले जाऊंगा सिक्स, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास three. Same as it is यहां पे देखो x की वैल्यू जीरो पुट करके देखो बच्चों, x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो y की वैल्यू क्या आ रही है हमारी सिक्स, ज्यादा बड़ी वैल्यू आ रही है, तो यहां पे आप क्या करो x को टू पुट कर लो, ठीक है। x को टू पुट करेंगे तो थ्री मल्टीप्लाई टू प्लस में two y equal to twelve, three two जा सिक्स, सिक्स को इस तरफ लेके गए तो two y is equal to क्या हो गया सिक्स, और टू से कट गया तो y की वैल्यू थ्री आ गई। फिर हम क्या करते हैं यहाँ पे और क्या कर सकते हैं हम, x की वैल्यू क्या पुट करें हम यहाँ पे, x की वैल्यू मान लो फोर पुट कर लेते हैं, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो आ जाएगी।
आप कोई भी वैल्यू ले सकते हो, घबराने की जरूरत नहीं है। कहीं ये सोचो सर आपने जो सी वैल्यू ली है वही लेनी है, आप कोई भी वैल्यू ले लेना, आपकी मर्जी है। यहाँ पे आप वन भी पुट कर सकते हो, टू भी पुट कर सकते हो, थ्री भी पुट कर सकते हो। मैंने तो इसलिए ली है कि ये जो वैल्यू आ रही है ना zero two four three two three four zero, ये ज्यादा बड़ी वैल्यू ना आए, सिक्स एट टेन तक ना आए, ऐसी वैल्यू पुट करके देखना आप, ठीक है, क्योंकि ग्राफ प्लॉट करना इजी हो जाए। अब देखो हमारे पास ये है वाई एक्सिस और ये है हमारे पास एक्स एक्सिस, ये इस तरीके से ले लेते हैं हमें एक्स एक्सिस। अब इस पे पॉइंट लगा दो भाई, अच्छे से ग्राफ बनेगा हमारा, इसीलिए मैं यहाँ पे स्केल से ही पॉइंट लगा रहा हूं। फाइव फाइव के पॉइंट लगा लेते हैं हम, ये हो गए हमारे पॉइंट्स एक्स एक्सिस के ऊपर। सिमिलरली हम वाई एक्सिस पे भी पॉइंट ले लेते हैं अपने, एक दो तीन चार, ऐसे ही ये एक दो तीन और चार, चार पॉइंट ले लिए हमने। इनकी नेमिंग कर लेते हैं, one two three four five, one two three four five, left side है तो माइनस के होंगे। यहाँ पे वन टू थ्री फोर और यहाँ पे भी minus one minus two minus three minus four. Graph plot करने आते हैं आपको, अच्छे से सीखे हुए हैं, क्लास एट नाइन टेन से सीखते आ रहे हैं। यहाँ पे देखो x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू फोर, कौन सा पॉइंट हो गया भाई, ये वाला पॉइंट कौन सा हुआ जीरो कोमा फोर। फिर two comma three, x two y three, x two कहां पे है, ये रहा, वाई थ्री मतलब ऊपर की तरफ चले जाओ, ये पॉइंट आ गया हमारा, ये कौन सा हो गया टू कोमा थ्री। इन दोनों को ज्वाइन करती हुई हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं भाई, ये हो गई हमारे पास एक लाइन इस तरीके से, ये पास हो जाएगी हमारी ऐसे, तो, तो ये लाइन हमारी कहीं पे आगे जाके पास हो जाएगी, कहीं से जाए हमें कोई मतलब नहीं उस बात से, ये चली गई। आगे दूसरी लाइन क्या दे रखी है हमें, x two y three, x two y three यही वाला पॉइंट हो गया हमारा, और x four y zero, x four यहां पे और वाई जीरो कहां पे हो गया, ये पॉइंट आ गया हमारा फोर कोमा जीरो। इस पॉइंट को और इस पॉइंट को मिला लेते हैं भाई, ये हो गई। आप कोई भी वैल्यू लेके ड्रॉ करोगे ना प्लॉट, ये ग्राफ बनाओगे कोई भी वैल्यू लेके, ऐसा ही ग्राफ आपके पास प्लॉट होगा, ठीक है। अब हमारे पास फिजिबल रीजन कौन, कौन सा हो गया, ये वाला, यही तो हो गया बाउंडेड रीजन इसके बीच का, ठीक है। अब पॉइंट क्या आ गए हमारे zero comma four, two comma three, four comma zero. तो यहां पे देख लेते हैं हम हमारे पॉइंट या फिर फिजिबल रीजन क्या क्या हो गया, इसको नेम दे देते हैं। ये ए पॉइंट मान लिया, ये बी पॉइंट मान लिया, ये सी पॉइंट मान लिया, और ओरिजिन क्या हो गया हमारा, डी पॉइंट हो गया। तो यहां पे लिखेंगे A B C D is feasible region, feasible रीजन। और पॉइंट क्या हो जाएंगे हमारे, ए के पॉइंट जीरो कॉमा फोर, बी के पॉइंट टू कॉमा थ्री, सी के पॉइंट फोर कॉमा जीरो और डी के पॉइंट क्या हो गए बच्चों, जीरो कॉमा जीरो। आगे हमारे पास सारे पॉइंट। अब हमें क्या करना है, मिनिमाइज करना है किसको, z is equal to minus का three x plus four y को। पॉइंट देख लो, एट ए क्या है, x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो z इज इक्वल टू क्या हो गया, माइनस का थ्री मल्टीप्लाई जीरो प्लस में फोर मल्टीप्लाई फोर, तो ये किसके इक्वल आ गया मेरा सिक्सटीन के। At B z is equal to क्या हो जाएगा, b पॉइंट के x की जगह टू, y की जगह थ्री पुट करेंगे तो माइनस का थ्री मल्टीप्लाई टू प्लस में यहां पे आ जाएगा थ्री मल्टीप्लाई टू प्लस में फोर मल्टीप्लाई थ्री, थ्री माइनस थ्री टू जा क्या हो गया माइनस का सिक्स प्लस में फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में से सिक्स गया तो हमारा कितना आ गया सिक्स आ गया। फिर हम देख लेते हैं सी पॉइंट पे at C z is equal to क्या आ जाएगा, सी पॉइंट क्या फोर कोमा जीरो, तो माइनस का थ्री मल्टीप्लाई फोर प्लस में फोर मल्टीप्लाई जीरो, फोर थ्री जा minus twelve plus zero is equal to किसके आ गया माइनस का ट्वेल्व। और एट डी देख लेंगे तो z इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, डी के कोऑर्डिनेट क्या है जीरो जीरो, तो माइनस थ्री मल्टीप्लाई जीरो प्लस में four multiply zero is equal to क्या आ गया जीरो। अब इसमें देखो हमें क्या करना था, मिनिमाइज देखना है। मिनिमम वैल्यू देखो बच्चों इसमें क्या है, माइनस ट्वेल्व है या नहीं, तो हमें क्या लिखना है, मिनिमम z is minus twelve, और वो किस पे है, at x equal to four and y equal to zero पे। X equal to four y equal to zero, C point पे ही तो आया हमारा मिनिमम, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, हमारा मिनिमाइज हो जाएगा z किस पे, फोर और जीरो पे। समझ में आ गया, ऐसे ही करना है बस, सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.